गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel path finder classes Chhapra में। जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। यह आपका पार्ट थर्ड वीडियो इस चैप्टर का पार्ट थर्ड वीडियो में आ गया है हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। कह रहा है यदि बहुपद पी एक्स के लिए p माइनस थ्री बराबर टू, यानी कि x के जगह माइनस तीन रखने पर प्राप्त हो रहा है कितना, x बराबर माइनस थ्री रखने पर p थ्री का p माइनस थ्री का वैल्यू प्राप्त हो रहा है आपको टू। तो हमें तो p x माइनस टू का एक गुणनखंड लिखना है, p x माइनस टू। तो यहाँ देख रहे हैं p माइनस थ्री पर पी एक्स का वैल्यू कितना आ रहा है, टू आ रहा है ना। यानी कि अगर इसका बात करें तो अगर हम लोग इसमें इसमें अगर हम लोग x की जगह माइनस थ्री रख दें, देखिए माइनस थ्री रख दें, ये बन जाएगा p minus three minus two. तो p माइनस थ्री का मान तो क्वेश्चन में टू दिया है, तो टू माइनस टू क्या हो जा रहा है, जीरो। यानी x बराबर माइनस तीन तीन पर इसका मान जीरो आ जा रहा है। यानी कि x बराबर माइनस थ्री जो है इधर आएगा माइनस थ्री तो प्लस का थ्री हो जाएगा, यानी कि एक गुणनखंड क्या हो गया, x प्लस थ्री हो गया ना। इसलिए x plus three p x minus two का गुणनखंड है। समझ गए। चलिए इसका गुणनखंड होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब क्वेश्चन नंबर सेवन में दिया है एक बहुपद, तो इसको लिख देते हैं पी एक्स बराबर दिया है x cube plus three x square plus three x plus one को निम्नलिखित से भाग देने पर शेषफल ज्ञात करें। मतलब इससे जब इसमें भाग दिया जाएगा तो शेषफल क्या होगा। तो सबसे पहले आपको x प्लस वन बराबर जीरो रखना होगा, x का मान यहाँ से माइनस वन और ये यहाँ रख देंगे, और p माइनस वन का वैल्यू निकालिए क्या आता है, वही उसका शेषफल हो जाएगा। माइनस वन का cube plus three into minus one का square plus three into minus one और प्लस का वन। देखिए यहाँ पे तो माइनस का वन आ जाएगा, क्यूब है तो ये प्लस का होगा तो थ्री आ जाएगा, ये माइनस थ्री और ये प्लस वन। देखिए वन से वन गया, थ्री से थ्री गया, जीरो आ गया। ठीक है, तो शेषफल क्या प्राप्त हो रहा है, जीरो प्राप्त हो रहा है। उसी तरह इसका सेकंड भी है, सेकंड के लिए भी उसी तरह करेंगे। सेकंड के लिए x minus two one by two बराबर जीरो पुट करेंगे तो यहाँ से x का मान आ जाएगा वन बाई टू। अब देखिए वन बाई टू यहाँ रख देंगे, p वन बाई टू बराबर वन बाई दो का cube plus three one by two का square plus three into one by two और प्लस में वन। चलिए वन बाई टू यानी वन का क्यूब हो जाएगा one by eight plus three बट्टा फोर आ जाएगा, इसका एक बट्टा चार होगा ना, गुना करेंगे फिर ये तीन बट्टा दो और ये आपका एक। चलिए एलसीएम ले लीजिए यहाँ पे आठ, यहाँ आएगा एक प्लस इसमें से भाग करेगा दो, दो जाके तीन में गुना करेगा छः, इसमें से भाग करेगा चार, चार जाके तीन में गुना करेगा बारह, या कुछ नहीं तो एक है, एक में आठ से भाग करेगा आठ, आठ जाके यहाँ लिख देंगे ना आठ, तो चलिए बारह आठ बीस हो जाएगा ना, और बीस से छब्बीस एक सत्ताईस, सत्ताईस बट्टा आठ इसका शेषफल होगा। समझ गए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए, कह रहा है गुणनखंड प्रमेय का प्रयोग करके बताएं कि x माइनस वन निम्नलिखित गुणनखंड निम्नलिखित का गुणनखंड है, x माइनस वन निम्नलिखित का गुणनखंड है, ये ज्ञात करना है। तो अगर रखने पे यहाँ देखिए x माइनस वन बराबर आप जीरो रखिए तो x का मान वन आएगा। यह वन रखने पे अगर इस बहुपद का मान जीरो आ गया तो आप क्या कह देंगे कि वो x माइनस वन उसका गुणनखंड है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन इसमें देखते हैं, यहाँ रखते हैं आपको पी एक्स बराबर उसको लिख देते हैं x cube plus x square minus two x plus one. अब ये वन रख के देखते हैं तो पी वन बराबर हो जाएगा वन का क्यूब प्लस वन का square minus two into one plus one. ठीक है, तो यहाँ देखिए ये वन का क्यूब वन, ये भी वन, ये टू और प्लस वन, तो ये वन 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 थ्री हो जाएगा, थ्री में से टू गया आपका वन आ जाएगा। तो वन आ गया तो क्या यह गुणनखंड होगा? तो नहीं, x minus one x cube plus x square minus two x plus one का गुणनखंड नहीं है। ठीक है, गुणनखंड कब होता? तो जब शेषफल जीरो आ जाता, गुणनखंड नहीं है। समझ गए ना? तो ये आपको पहले भी बता चुके हैं। उसी तरह सेकंड भी चेक करना है आपको, थर्ड भी चेक करना है, हम आपको फोर्थ बता दे रहे हैं इसमें का। ठीक है, चलिए फोर्थ में इसमें भी तो वन ही रखना है, तो पी एक्स उसको मान लेते हैं, पी एक्स बराबर two root two x cube plus five root two x square minus seven root two. चलिए हमें किसका मान निकालना है? पी वन का ना, टू रूट टू वन का cube plus five root two one का square minus seven root two. चलिए ये तो वन का क्यूब वन इंटू होगा तो टू रूट टू ही आएगा। चलिए ये फाइव रूट टू हो जाएगा और माइनस सेवन रूट टू, तो ये दोनों जुड़ जाएगा, पाँच दो सात रूट दो में से सात रूट दो गया, जीरो आ गया ना, इसलिए x माइनस वन है ना, x minus one P x बराबर जो बहुपद दिया है कितना, two root two x cube plus five root two x square minus seven root two का गुणनखंड है। ठीक है, इसी तरह आपको चेक करना है क्योंकि शेषफल जीरो आ गया तो उसका गुणनखंड होगा। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, कह रहा है गुणनखंड प्रमेय को लागू करके बताइए कि निम्नलिखित स्थितियों में से प्रत्येक स्थिति में जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं। तो उसी तरह इसमें भी है, देखिए एक क्वेश्चन इसमें बता देता हूँ, बहुत ही ईजी है। चलिए दिया है पी एक्स बराबर फर्स्ट में two x cube plus x square minus दो एक्स माइनस वन, और जी एक्स बराबर दिया है आपको x प्लस वन। आपको ये बताना है कि ये जो जी एक्स है पी एक्स का गुणनखंड है कि नहीं, इसलिए आपको क्या करना होगा, x प्लस वन बराबर जीरो रखना होगा। तो x का मान यहाँ से माइनस वन आ जाएगा और ये माइनस वन इस बहुपद पी एक्स में रख देंगे, ठीक है। तो माइनस वन रखिए, क्या हो जाएगा, टू इंटू माइनस वन का क्यूब प्लस माइनस वन का square minus two into minus one और माइनस वन यहाँ भी। चलिए माइनस वन का क्यूब तो माइनस वन, माइनस टू में माइनस टू हो जाएगा ना, यहाँ से गुना होगा तो। चलिए ये तो प्लस में हो जाएगा, स्क्वायर हो रहा है तो ये माइनस माइनस प्लस टू और ये वन, वन से वन गया, टू से टू गया। देखिए जीरो आ रहा है ना, तो जीरो आ रहा है तो यहाँ से ये साबित हो गया है ना, यहाँ से ये साबित हो गया कि जी एक्स जो है, जी एक्स पी एक्स का गुणनखंड है, ठीक है। आप देख लेंगे जीरो नहीं आएगा तो गुणनखंड नहीं होगा, जीरो आ जाएगा तो गुणनखंड होगा, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह में भी उसी तरह कर रहा है कि जांच करना है कि ये जो है seven plus three x, three x cube plus seven x का गुणनखंड है कि नहीं। तो पहले इसका देखते हैं, आपको सेवन प्लस थ्री एक्स बराबर जीरो रखना होगा, तो यहाँ से एक्स का मान निकालिए, एक्स बराबर आ जाएगा माइनस सेवन बाई थ्री। आपके पास जो बहुपद दिया है क्वेश्चन में वो है three x cube plus seven x, है ना, एक्स की जगह ये रख दीजिए माइनस सेवन बाई थ्री। चलिए three into minus seven by three का cube plus seven into minus seven by three. चलिए थ्री और यहाँ देखिए सेवन का स्क्वायर, सेवन का क्यूब करना है ना, तो सेवन का क्यूब आपका आ जाएगा फोर्टी नाइन और टू फोर्टी थ्री माइनस का टू फोर्टी थ्री और ये तीन का क्यूब होता है सत्ताईस। इसको इससे काट सकते हैं, नौ बार में कट जाएगा और यहाँ से आ जाएगा minus forty nine by three. Clear है। चलिए इसके बाद ये हो गया माइनस का two hundred forty three by nine और ये आपका हो गया कितना, माइनस का forty nine by three. LCM ले सकते हैं यहाँ पे, सॉरी सेवन का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री होता है ना, चलिए इसको सुधार देते हैं, थ्री फोर्टी थ्री हो गया, यहाँ यहाँ लिख देते हैं थ्री फोर्टी थ्री। चलिए एलसीएम लीजिएगा, एलसीएम लीजिएगा तो ये जीरो तो आएगा नहीं, तो गुणनखंड होगा नहीं, ठीक है। आप इसको एलसीएम लेकर सॉल्व कर दिए, होगा नहीं तो ये गुणनखंड नहीं है। लिख देंगे यहाँ पे seven plus three x, three x cube plus seven x का गुणनखंड नहीं है, ठीक है। आप जोड़ भी सकते हैं वहाँ से, एलसीएम लेके इसको कर सकते हैं ना, दोनों माइनस का जुड़ जाएगा तो नहीं आएगा, समझ रहे हैं ना। क्वेश्चन नंबर इसका दो कह रहा है कि x प्लस टू को जांच करना है कि इसका गुणनखंड है कि नहीं और टू एक्स प्लस फोर का गुणनखंड है कि मतलब दोनों का यह गुणनखंड है कि नहीं, यही जांच करना है दूसरे में, ठीक है। चलिए तो x प्लस टू बराबर आपको जीरो रखना है, तो x का मान यहाँ से निकल जाना है आपका माइनस टू और उस बहुपद पी एक्स और जी एक्स दो मान लेंगे, एक पी एक्स बराबर दिया है आपके पास x cube plus three x square Plus five x plus six और एक को मान लेंगे जी एक्स, ठीक है, एक को मान लेते हैं जी एक्स बराबर टू एक्स प्लस फोर और दोनों में ये रखना है किसको, माइनस टू को। यहाँ से p माइनस टू निकालिए आपको, माइनस टू का क्यूब, ठीक, plus three into minus two का square plus five into minus two plus six, यही ना है। चलिए ये माइनस आठ हो जाएगा, ये दो का प्लस चार होगा ना, यहाँ चार तीन बारह, चलिए यहाँ माइनस दस हो जाएगा और प्लस का छः, बारह और छः अट्ठारह और ये भी माइनस का अट्ठारह, तो माइनस अट्ठारह प्लस अट्ठारह जीरो आ गया ना, ठीक है। तो यहाँ से आपको ये पता चल गया कि x plus two P x का गुणनखंड है, पी एक्स का गुणनखंड है, ठीक है। चलिए दूसरा भी चेक करना है इसी तरह इसको, तो यहाँ रख दीजिए ना, क्या दिक्कत है, जी माइनस टू बराबर, ठीक है, two into minus two plus four, तो ये भी माइनस फोर और ये भी माइनस फोर, तो जीरो आ गया। यहाँ से ये भी पता चल गया कि x plus two g x का गुणनखंड है, ठीक है, इसका भी गुणनखंड हो जा रहा है। चलिए गुणनखंड है, क्लियर है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका देखिए इसमें भी उसी तरह करना है थर्ड में, बस इसको भाषा बदल दिया, गुणज कर दिया, ठीक है। तो इसमें वही करना है कि ये जो होगा इसका गुणनखंड है कि नहीं, यही देखना है। तो टू टी प्लस वन बराबर आपको जीरो रखना होगा, यहाँ से टी का मान निकालना होगा आपको सबसे पहले। इधर टू टी बराबर माइनस वन, टी बराबर आ जाएगा माइनस का वन बाई टू, और इस क्यू इस बहुपद में रखेंगे ना, q minus one by two is equal to four minus one by two का cube plus four minus one by two का square minus minus one by two और माइनस वन, ठीक है। चलिए यहाँ से फोर ये हो जाएगा minus one by eight, clear है। चलिए फोर इंटू ये हो जाएगा वन बाई फोर, ठीक, ये minus minus plus one by two और माइनस वन, चार से चार यहाँ काट दीजिए, यहाँ चार दूना आठ हो गया, तो ये भी माइनस वन बाई टू हुआ, वन हुआ, प्लस वन बाई टू हुआ और माइनस वन हुआ, यहाँ कट जाएगा ना ये वाला, इससे one by two one by two से जीरो आ गया ना। यहाँ लिख सकते हैं, ऊपर ही लिख देते हैं कि अतः क्यू, सॉरी क्यू नाम है ना, Q T two T plus one का गुणज है, ठीक है, गुणज है। क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में तो सब इजी ही है, ठीक है, ये इसमें भी गुणनखंड प्रमेय द्वारा चेक करना है कि गुणनखंड है कि नहीं, इसमें क्या सिर्फ चार नंबर देख लीजिए, ठीक है। चलिए हमको सबसे पहले ये जी एक्स बराबर जो दिया है एक्स प्लस रूट टू, इसके बराबर में पहले जीरो रखना होगा, एक्स प्लस रूट टू बराबर जीरो, यहाँ से एक्स का मान आएगा माइनस का रूट टू, यही वहाँ पे रखेंगे इस बहुपद में जो पी एक्स दिया ना, पी एक्स बराबर दिया हुआ है two root two x square plus five x plus root two, यही रखना है।
Two root two minus root two x square, x की जगह रख दिए, plus five into minus root two plus root two. चलिए यहाँ तो टू हो जाएगा, रूट टू का स्क्वायर टू, तो इंटू होगा तो फोर रूट टू, ठीक है, प्लस सॉरी प्लस माइनस यहाँ माइनस हो जाएगा फाइव रूट टू और प्लस में एक रूट दो पहले से है, तो यहाँ देखिए फोर रूट टू और वन रूट टू कितना हो जाएगा फाइव रूट टू और एक फाइव रूट टू यहाँ पे है, तो ये घटेगा तो आ गया ना जीरो, जीरो आ गया। तो यहाँ से लिख सकते हैं कि जी एक्स पी एक्स का एक गुणनखंड है, एक गुणनखंड गुणनखंड है, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए आगे देखते हैं इसमें क्वेश्चन नंबर अठारह में कह रहा है कि k का मान ज्ञात करिए जबकि निम्नलिखित स्थितियों में प्रत्येक स्थिति में x minus one जो है पी एक्स का एक गुणनखंड है। ये पहले से ही ऑलरेडी कह रहा है कि गुणनखंड है, यानी कि इसका यहाँ x minus one बराबर जीरो रखिएगा, x का मान यहाँ से आएगा वन, अगर यह वन इसमें रखा जाए तो इसका मान कितना हो जाएगा जीरो। यानी क्वेश्चन में आपको पहले दिया है कि गुणनखंड है, ठीक है, कह रहा है कि x minus one P x का गुणनखंड है, तो जब गुणनखंड है क्वेश्चन में जब ऑलरेडी कह रहा है कि गुणनखंड है तो यहाँ से आपको P1 का मान जीरो होगा, सही बात है ना, P1 का मान जीरो, तो यहाँ वन रख दीजिए, तो टू इंटू वन का square plus k into one plus root two बराबर जीरो, समझ गया। चलिए यहाँ से ये तो दो हो जाएगा, ये k हो जाएगा और ये आपका ये आपका रूट टू रहेगा, तो ये दोनों उधर चल जाएगा, ठीक है, तो दोनों को उधर भेज देते हैं ना, तो k बराबर हो जाएगा माइनस का टू प्लस रूट टू, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं minus two minus root two, ये भी है, दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं। उसी तरह सेकंड भी है, तो वैसे ही इसमें भी यही सब लिखेंगे, ठीक है। P1 का मान इसमें भी जीरो रखना पड़ेगा तभी ना होगा, गुणनखंड है तो जीरो होगा ही उसका मान। k into minus sorry plus का है ना, k इंटू वन का square minus three into one plus k बराबर जीरो, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वन रख दिए और बराबर में जीरो कर दिए। चलिए यहाँ से देखिए ये तो k हो जाएगा, ये माइनस थ्री और फिर प्लस के, तो ये के के कितना हो जाएगा टू के, इसको उधर लेके चलिए प्लस का थ्री, तो के बराबर क्या आ जाएगा थ्री बाई टू, समझ गए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में भी इसी तरह के सारे क्वेश्चन है, इसमें क्या चलिए एक दो देख लिया जाए। नाइनटीन के ए का सेकेंड नंबर देखते हैं, ठीक है। तो इसमें भी कह रहा है कि x माइनस टू जो है गुणनखंड है, तो x माइनस टू बराबर जीरो रखेंगे, x का मान यहाँ से दो आएगा। अब चलिए यहाँ पे जब कह रहा है कि x माइनस टू है ना बहुपद का बहुपद का गुणनखंड है, गुणनखंड है, ऑलरेडी गुणनखंड है, तो गुणनखंड है तो इसके जगह पे रखेंगे दो तो बराबर में जीरो कर देंगे। दो का cube minus two a minus sorry दो का है ना, दो का square plus a into two माइनस वन बराबर ज़ीरो। ये आठ हो जाएगा, ये भी माइनस आठ ए हो जाएगा, दो का क्यूब, ये दो का स्क्वायर चार है, चार दूना आठ। उसी तरह यहाँ पे हो जाएगा टू ए और माइनस वन। चलिए इसमें से घटा दीजिए माइनस सिक्स ए और ये घटेगा तो प्लस का सेवन बराबर ज़ीरो। माइनस सिक्स ए बराबर माइनस का सेवन, माइनस माइनस काट दीजिए, ए बराबर आ जाएगा सेवन बाई सिक्स। समझ गए? चलिए एक दो और क्वेश्चन इसमें से देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इसमें का सी का देख लीजिए, सी सी नंबर का, ठीक है, नाइनटीन का सी का फर्स्ट देख लेते हैं, सेकंड भी उसी तरह का है। चलिए कह रहा है कि इसमें भी x प्लस ए जो है ना प्रत्येक बहुपद का गुणनखंड है, तो x प्लस ए के बारे में कह रहा है, तो x प्लस ए बराबर आप जीरो रखेंगे, है ना, x का मान यहाँ से निकल जाएगा आपका माइनस का ए, ठीक है। अब इस कह रहा है कि x प्लस ए जो है बहुपद का गुणनखंड है, बहुपद का गुणनखंड है, बहुपद का गुणनखंड है, तो जब ये गुणनखंड है तो वहाँ रखने पे जीरो कर देंगे बराबर में, यहाँ पे रख देते हैं, तो माइनस ए का cube plus a into minus a का square minus two into minus a plus a plus four बराबर ज़ीरो। तो माइनस ए का क्यूब तो माइनस ए क्यूब हो जाएगा और ये यहाँ ए क्यूब प्लस का हो जाएगा, ये टू ए हो जाएगा और ये ए हो जाएगा और प्लस फोर बराबर ज़ीरो, ये तो आपका कट जाएगा। ये थ्री ए बराबर माइनस का फोर लिख देंगे, ए बराबर यहाँ से आ जाएगा माइनस फोर बटा थ्री, समझ रहे हैं ना। बाकी उसी तरह का क्वेश्चन आप बना सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, कह रहा है कि यदि पी एक्स बराबर x cube plus k x square plus h x plus a, यहाँ पे एच और के दोनों का यहाँ मान निकालना है देखिए क्वेश्चन में, ठीक है। और यहाँ कह रहा है कि एक्स प्लस वन और x minus two p x के गुणनखंड है। यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है कि x प्लस वन गुणनखंड है, तो x प्लस वन और जीरो करेंगे, x बराबर माइनस का वन। क्वेश्चन में पहले ही कह रहा है कि x plus one p x का गुणनखंड है, तो जब ये गुणनखंड है तो इसको रखने पर जीरो आएगा, ठीक है। तो यहाँ रख दीजिए, यहाँ पे रखते हैं माइनस वन का cube plus k into minus one का square plus h into minus one plus six बराबर ज़ीरो, समझ गए। चलिए यहाँ से क्लियर हो गया। यहाँ माइनस वन का क्यूब करिए तो माइनस वन का क्यूब माइनस वन, यहाँ माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा तो के आ जाएगा, माइनस के के बाद यहाँ पे आ जाएगा माइनस एच, ठीक है, प्लस सिक्स बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से के माइनस एच ये घटेगा तो प्लस का फाइव हो जाएगा, उधर लेके चले जाते हैं तो के माइनस एच बराबर माइनस का पाँच, एक पहला इक्वेशन हमें प्राप्त हो गया। या इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, पहला इक्वेशन इसको ना मानकर यहाँ से आप सीधे ले लीजिए k बराबर h माइनस फाइव, ये माइनस का इधर आके प्लस का हो जाएगा, इसको पहला इक्वेशन ले लीजिए, ये इजी रहेगा। देखिए अब उसी तरह कह रहा है कि x माइनस टू बराबर x माइनस टू भी जो है पी एक्स का गुणनखंड, तो इसके बराबर में भी जीरो लेंगे, यहाँ से x का मान आ जाएगा टू, ठीक है। यहाँ क्वेश्चन में कह रहा है कि x minus two p x का गुणनखंड है, ठीक है, गुणनखंड है, क्लियर है। तो जब ये गुणनखंड है तो वहां भी रखने पे जीरो आएगा, तो पी एक्स यानी इसमें रख देंगे, तो टू का क्यूब प्लस के इंटू टू का square plus h into two plus छः बराबर जीरो। दो का क्यूब आठ, ये दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर चार के हो जाएगा ना। चलिए प्लस दो एच प्लस सिक्स, चलिए यहाँ से फोर के प्लस दो एच, यहाँ आठ और छः चौदह हो जाएगा ना। चलिए यहाँ से दो कॉमन कर लेते हैं, तो यहाँ से हो जाएगा टू के प्लस एच प्लस सात बराबर जीरो। ये दो को भाग में ले जाएंगे तो जीरो हो जाएगा, टू के प्लस एच प्लस सात बराबर जीरो, समझ गए। चलिए अब क्या करते हैं कि इसमें जो के का मान जो एच माइनस फाइव था यहाँ रख देते हैं। चलिए अब इसमें रखते हैं, है ना, के का मान रखने पर, के का मान रखने पर देखिए क्या होता है। चलिए के का मान जब इसमें रखिएगा तो रखने पे हो जाएगा टू ब्रैकेट में के के जगह पे h minus five plus h plus seven बराबर जीरो। यहाँ से आ जाएगा आपका two h minus ten plus h plus seven बराबर जीरो। ये देखिए हो जाएगा थ्री एच माइनस थ्री बराबर जीरो, तो थ्री एच बराबर आ जाएगा थ्री एच बराबर आ जाएगा थ्री बाई थ्री, कट के आ गया वन, एच का मान क्या आ गया वन, ठीक है। तो एच का मान, एच का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रखते हैं। चलिए वहां से देखते हैं। समीकरण एक ये है आपका k बराबर h माइनस फाइव, तो h का मान आपके पास क्या है वन है, तो वन में से फाइव घटा दीजिएगा तो k का मान यहाँ से निकल जाएगा माइनस का फोर, समझ गए। क्वेश्चन नंबर तेईस देखिए, कह रहा है कि यदि x माइनस वन और x प्लस फोर बहुपद px का मान दिया है यहाँ पे और qx का मान दिया है, के गुणनखंड है, यानी ये जो दोनों दिए हैं इसके भी गुणनखंड है और इसके भी गुणनखंड है। मतलब x माइनस वन जो है ये इस px का भी गुणनखंड है और qx का भी गुणनखंड है, और x प्लस फोर जो है px का भी गुणनखंड है और qx का भी गुणनखंड है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे, दोनों का गुणनखंड है। लेकिन देखिए अगर हम इसको लेके चलेंगे ना, अगर इसको पहले वाले के लिए यूज करिएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। देखिए x बराबर वन आएगा यहाँ से, अब वन को अगर इसको लेके चलिएगा तो वन रखिएगा तो ये ही जीरो हो जाएगा, तो ये गायब हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह अगर इसको लेके चलिएगा सेकंड वाले के लिए तो ये जब इसमें माइनस चार रखिएगा ना तो ये जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखेंगे x माइनस वन वाला जो दिया है ये सेकंड वाले के लिए यूज करेंगे, और ये है दोनों के गुणनखंड दोनों, लेकिन ये गड़बड़ हो जाएगा, और सेकंड वाला ये जो है ये फर्स्ट वाले के लिए यूज करेंगे, ठीक है। चलिए x माइनस वन बराबर जीरो करेंगे, x माइनस वन बराबर जीरो, x का मान वन। यहाँ लिखेंगे कि x माइनस वन जो है क्यू एक्स का गुणनखंड है, है दोनों का, ठीक है, लेकिन हम लोग इसी का यूज करेंगे, नहीं तो देखिए आप रख के देख लीजिएगा गड़बड़ हो जाएगा, आंसर नहीं आ पाएगा, क्योंकि वो यही जीरो हो जाएगा ना, तो ये टोटल जीरो हो जाएगा, ठीक है, इसलिए ऐसा करेंगे। तो क्यू एक्स का गुणनखंड है तो क्यू एक्स वाले में रखेंगे, तो क्यू एक्स वाले में रखेंगे तो रखिए वन का square plus five into one plus four, ठीक, यहाँ पे इसी ब्रैकेट में भी एक्स स्क्वायर है, यानी वन का square minus five into one plus b बराबर जीरो, गुणनखंड है तो बराबर में जीरो। ये देखिए फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर नाइन और वन टेन लिख दें डायरेक्ट। चलिए यहाँ पे देखिए वन, वन में से फाइव घटाएंगे माइनस फोर, समझ रहे हैं ना, माइनस फोर प्लस बी बराबर जीरो, समझ गए यहाँ से। अब ये देखिए टेन जाएगा उधर डिवाइड में, तो जब डिवाइड में जाएगा तो ये तो जीरो हो जाएगा, बच जाएगा माइनस फोर प्लस बी बराबर जीरो, तो बी बराबर यहाँ से आ गया फोर, समझ गया। उसी तरह जो ये है, ये एक्स प्लस फोर वाला ये फर्स्ट वाले के लिए यूज करेंगे, तो यहाँ से उसी तरह लिखेंगे कि एक्स प्लस फोर बराबर जीरो, एक्स का मान आ जाएगा यहाँ से माइनस का चार, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ x plus four P x का गुणनखंड है, पी एक्स का गुणनखंड है। तो देखिए ये दिया था कंफ्यूज करने के लिए आपको, ठीक है, गुणनखंड है, लेकिन हम आपको क्लियर कर दिए कि इसके लिए ये यूज़ करना और फर्स्ट वाले के लिए ये वाला यूज़ करना, ठीक। चलिए तो यहाँ पे रखेंगे, यहाँ पे रखेंगे ना माइनस फोर, चलिए रखते हैं माइनस फोर का square minus three into minus four plus two, फिर इंटू में फिर है यहाँ पे माइनस फोर का square plus seven into minus four plus a बराबर जीरो। तो यहाँ देखिए चार का स्क्वायर तो आप लिखिएगा सोलह, यहाँ माइनस माइनस प्लस चार दिया बारह और प्लस दो, समझ रहे हैं ना। उसी तरह यहाँ पे इस ब्रैकेट में भी चार का स्क्वायर सोलह, सौ चौक अट्ठाईस और प्लस ए बराबर जीरो। देखिए सोलह और बारह अट्ठाईस, अट्ठाईस और दो तीस हो जाएगा, और ब्रैकेट के अंदर यहाँ होगा, यहाँ से घटाइएगा तो घटाइएगा तो आएगा आपका बारह, ठीक है, यहाँ से आएगा माइनस का बारह, घट गया। चलिए और ये प्लस ए बराबर जीरो, ये तीस जाएगा जीरो हो जाएगा ना, जीरो में भाग करेंगे तो माइनस ट्वेल्व प्लस ए बराबर जीरो, यहाँ से आपका ए का मान आ गया ना बारह प्लस का बारह, तो ए का मान बारह आ गया, बी का निकाल चुके हैं हम लोग फोर, समझ गए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए, कह रहा है कि यदि एफ एक्स बराबर दिया x square plus P x, ठीक है, ये प्लस है आपका, प्लस का पी एक्स प्लस क्यू तथा क्यू एक्स बराबर दिया है x square सॉरी जी एक्स बराबर दिया है x square plus L x plus m तथा प्रत्येक एक्स प्लस ए से विभाजित है, यानी विभाजित है यानी इनका शेषफल जीरो आ रहा है, तो हमें ये साबित करना है, ठीक है। तो बहुत ईजी है ये, देखिए x प्लस ए बराबर आपको जीरो रखना है, यहाँ से x का मान निकलेगा माइनस का ए। अब देखिए कह रहा है कि x प्लस ए द्वारा एफ एक्स है ना, एफ एक्स तथा जी एक्स दोनों विभाजित है, विभाजित है तो जब दोनों विभाजित है तो शेषफल हमेशा जीरो आएगा, ठीक है। दोनों से भाग करने पे शेषफल जीरो आ जाएगा। तो यानी कि अगर ये माइनस ए रख दिया जाए इस बहुपद में भी और इस बहुपद में, तो दोनों का मान जीरो ही आएगा, समझ रहे हैं ना। तो यानी दोनों को एक दूसरे के बराबर कर सकते हैं। तो चलिए इसमें रखते हैं, क्या है, माइनस का ए, माइनस ए का square plus p into minus a plus q बराबर में उसी तरह यहाँ भी रखेंगे, क्योंकि दोनों का तो विभाजित ही है तो दोनों का शेषफल तो समान ही आएगा, जीरो ही आएगा। चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ रखेंगे तो माइनस ए का square plus L into minus a plus m, यहाँ देखिए ये तो प्लस का ए स्क्वायर हो जाएगा, है ना। यहाँ से माइनस का पी ए प्लस का क्यू ए स्क्वायर माइनस का एल ए और प्लस का M, a square a square काट दीजिए, ठीक है। अब चाहे तो इस माइन ए, ए वाले को एक तरफ कर लेते हैं, तो इसको इधर लाइए तो प्लस का एल ए माइनस का पी ए, ठीक। उसी तरह क्यू को उधर लेके चले जाएंगे तो एम माइनस क्यू हो जाएगा। ए कॉमन कर लें क्या यहाँ पे, तो L minus P into A, A बाहर निकल गया, इक्वल टू है एम माइनस क्यू। तो यहाँ से ए का मान आ गया ना, एम माइनस क्यू, इसको भाग में भेज देते हैं तो आ जाएगा एल माइनस पी, आपका साबित हो गया। चलिए तो समझ गए ये क्वेश्चंस। अब देखिए कुछ Objective क्वेश्चन दिए गए हैं, बहुत ही ईजी है, इसको देख लीजिए शॉर्ट में। निम्नलिखित व्यंजकों में से कौन सा बहुपद नहीं है, कौन सा बहुपद नहीं है की बात करेंगे तो यहाँ सी नंबर बहुपद नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन, क्योंकि देखिए ये वन बाई जेड हो जाएगा ना, अलग अलग करिएगा तो ये one plus one by z आ जाएगा, तो बहुपद नहीं होगा। इनसे कौन सा बहुपद है, तो इसको देखिए ऊपर एक बार माइनस में एक बार प्लस में लिख सकते हैं ना, a square minus b square का फॉर्मूला लगा के, और नीचे एक्स माइनस वन है, ये और ये कट जाएगा, एक्स प्लस वन बचेगा तो यही ना बहुपद होगा। चलिए कौन सा मानक रूप में है, तो यहाँ डी नंबर मानक रूप में है, इसका घात बताना है। तो यहाँ देखिए इंटू करिएगा तो हाईएस्ट, अगर देखिए शॉर्ट में देखिए तो यहाँ इसको इंटू करिएगा तो एक्स स्क्वायर माइनस वन आएगा, और फिर इसमें इंटू करिएगा तो एक्स का पावर फाइव हो जाएगा। आप सिर्फ एक्स वाले को गुना करके देखिए ना, यहाँ से इसमें होगा तो एक्स का पावर कितना आएगा फोर और एक एक्स का पावर फाइव। इसमें पी वन का मान तो वन रखे आपको चेक कर लेना है, तो वन रखिएगा तो ये आएगा two five minus five plus two और वन, टू वन थ्री और थ्री टू फाइव, फाइव में से फाइव गया जीरो। इसमें पी जीरो का मान तो जीरो रखिएगा तो ये भी जीरो ये भी जीरो बच जाएगा सिर्फ थ्री, समझ रहा है ना, रख के चेक कर सकते हैं। चलिए उसके बाद छः सात नंबर क्या आ रहा है कि इतना में एक्स बराबर दो पर, तो दो रखिएगा तो ये आठ हो जाएगा माइनस चार प्लस दस और माइनस एक, तो आठ दस अठारह, अठारह में से पाँच जाएगा तो तेरह आ जाएगा। समझ रहा है? इसका शून्यक कौन सा होगा, इसमें से शून्यक बताना है। तो देखिए यहाँ देख रहे हैं कि एक्स सब जगह एक्स ही है तो जीरो ही हो जाएगा, शून्यक जीरो रखने पर जीरो आ जाएगा। तो निम्नलिखित में से एक्स माइनस वन जो है किसका शून्यक है, माइनस वन किसके लिए ये शून्यक होगा, तो ए नंबर में रखिए, तो इसमें इसमें रखिएगा तो माइनस वन का यहाँ रखिएगा, देखिए रख देते हैं माइनस वन का power four minus three into minus one का cube plus five into minus one का स्क्वायर माइनस ग्यारह। देख लीजिए यहाँ पे ये प्लस में हो जाएगा, थ्री आएगा, यहाँ माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस थ्री हो जाएगा, यहाँ देखिए ये प्लस में आएगा फाइव, ठीक है, और माइनस का ग्यारह, पाँच तीन आठ, आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में से ग्यारह गया जीरो आ रहा है ना, ये हो जाएगा, ठीक। नाइन का ये नंबर, इसमें के कौन सा इसका शून्य का, तो शून्य यानी कि किसको किसको रखने पे, एक तो जीरो रखने पे हो जाएगा, ठीक है, जीरो, या फिर इसके बराबर में जीरो भी रख के निकाल सकते हैं, five x square minus three x बराबर जीरो, यहाँ से कॉमन होगा एक्स, तो फाइव एक्स माइनस थ्री, तो यहाँ से दो को माना गया, एक्स का जीरो आएगा three by five, D number हो जाएगा। ग्यारह नंबर का रहा है पी एक्स और क्यू एक्स दिया है, तो P x into Q x का घात, तो हाईएस्ट घात जो होगा यहाँ हाईएस्ट टर्म में गुना करके देख लीजिए, ये है एक्स का पावर फाइव, इसमें है एक्स स्क्वायर, तो यहाँ टू है पावर में, यहाँ थ्री है, तो सेवन आ जाएगा हाईएस्ट। चलिए इसमें कह रहा है कि बहुपद पी एक्स में एक्स माइनस दो से भाग देने पर शेषफल कितना प्राप्त होगा, तो एक्स माइनस ए से भाग देंगे तो यहाँ से एक्स माइनस ए बराबर जीरो, यानी एक्स का मान आएगा ए, ए, ए रखने पे हो रहा है ना, तो पी ए आएगा इसका शेषफल। यदि बहुपद पी एक्स का एक गुणनखंड एक्स प्लस टू है तो पी माइनस टू बराबर क्या होगा, तो गुणनखंड है तो जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक्स माइनस टू होगा ना, अगर इसके बराबर में जीरो रखिएगा तो एक्स बराबर माइनस टू आ जाएगा, माइनस टू रखने पे ही ना जीरो आएगा। कह रहा है बहुपद पी एक्स का दो गुणनखंड x minus A x minus B है तो पी ए बराबर क्या होगा। देखिए कह रहा है कि दोनों गुणनखंड है, जब दोनों गुणनखंड है तो जो पी ए का मान भी आएगा है ना जीरो, और पी बी का भी मान जीरो ही आएगा, ठीक। अब देखिए इसके बाद क्या रहा है कि इतना से इससे भाग देने पर शेषफल क्या होगा, तो क्या करना है, एक्स प्लस वन बराबर जीरो करिएगा, एक्स बराबर यहाँ से माइनस वन आएगा, माइनस वन यहाँ रख दीजिएगा, तो माइनस वन रखिएगा तो यहाँ माइनस वन का square minus five into minus one और प्लस टू, तो ये भी वन और ये प्लस हो जाएगा फाइव और प्लस टू, तो पाँच दो सात एक आठ, आठ हो जाएगा। उसी तरह यह कह रहा है पी एक्स पी वन बराबर फाइव दिया है तो P x x minus A से भाग देने पर शेषफल क्या प्राप्त होगा, तो शेषफल तो यही ना प्राप्त होगा फाइव। चलिए कह रहा है सत्रह नंबर की यदि पी एक्स के लिए पी माइनस वन बराबर माइनस टू है तो पी एक्स प्लस टू का गुणनखंड क्या होगा, तो देखिए पी माइनस वन अगर यहाँ मान दिया है माइनस टू, तो ये अगर यहाँ माइनस टू रख दिया जाए तो ये जीरो हो जा रहा है, यानी कि इस बहुपद के लिए, इस बहुपद के लिए यह जो माइनस वन मान है वो उसके मान को जीरो ला दे रहा है, यानी x बराबर माइनस वन पे हो रहा है, तो x प्लस वन इसका है ना, इधर आके प्लस का ना हो जाएगा, तो एक्स प्लस वन इसका गुणनखंड हो जाएगा। ठीक है, तो चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें। और आपको और वीडियो के लिंक चाहिए हो तो हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पर व्हाट्सअप करके अपने क्लास का वीडियो का लिंक पा सकते हैं। Thanks for watching the video.